तो हमारे संवाददाता पवन सिवर ने SUBHASH BARALA से खास बातचीत करी है। क्या कुछ हुई ये बातचीत, आप खुद सुनिए।
वैश्विक महामारी कोरोना के चलते निपटने के लिए केंद्र सरकार ने तमाम योजनाएं शुरू की और साथ ही हरियाणा सरकार ने भी तमाम योजनाओं पर काम किया। इस पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ HARYANA BJP के अध्यक्ष SUBHASH BARALA हैं। बराला साहब, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तमाम योजनाएं जो है वो इस महामारी के वक्त लोगों की राहत के लिए शुरू की, आप किस तरीके से देखते हैं? और हरियाणा सरकार जो है वो चाहे वो एमएसएमई है या फिर किसान है या गरीब है, तमाम योजनाओं को आप कैसे देखते हैं?
मैं समझता हूं कि जो कोरोना महामारी के दौर में जिस प्रकार से देश की अर्थव्यवस्था को वर्तमान परिदृश्य में गति देने की जरूरत थी, देश के प्रधानमंत्री जी ने जो आत्मनिर्भर भारत का पैकेज घोषित किया था 20 लाख करोड़ का, और उसके कारण से उसमें फिर अलग-अलग क्षेत्र, चाहे वो एमएसएमई है, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने का, का मामला है, कृषि क्षेत्र है, मनरेगा है, ऐसे सब क्षेत्रों में एक विशेष फोकस करके और काम को आगे बढ़ाने की जो शुरुआत हुई है, निश्चित रूप से इससे एक तरफ जहां बेरोजगार को उसमें रोजगार मिलेगा, किसान को उसकी फसल के अच्छे दाम भी मिलेंगे, जैसे एक बाजार पूरे देश में किसान के लिए इस दौर में घोषित किया है देश के प्रधानमंत्री जी ने। इसी प्रकार से नाबार्ड के माध्यम से किसानों को और कोऑपरेटिव क्षेत्र को और ज़्यादा सुविधाएं मुहैया करवाने की बात है। तो सारा मिलाकर के अगर हम बात करें तो हर दृष्टि से देश किस प्रकार से आत्मनिर्भर बने, इस बात का प्रयास प्रधानमंत्री जी का है। और हरियाणा में एग्रीकल्चर क्षेत्र में भी, मनरेगा के क्षेत्र में भी, कोऑपरेटिव में भी और एमएसएमई खास करके जिसके ऊपर फोकस किया गया, हरियाणा सरकार ने भी इसके ऊपर फोकस किया गया है। और अब तक 1330 करोड़ से ज़्यादा पैसा एमएसएमई को उपलब्ध करवाया जा चुका है। तो ये सारे कदम मिलाकर के मैं कह सकता हूँ कि आत्मनिर्भर भारत की जो एक भावना देश के प्रधानमंत्री जी की है बनाने की, उसमें हरियाणा प्रदेश का एक अपना अहम योगदान होगा।
जी साथ ही अगर हम हरियाणा की बात करें, आपने कहा कि बेरोजगार जो है उनको रोजगार के लिए हो, फिलहाल सरकार ने कैबिनेट में एक फैसला किया है, सैद्धांतिक उसको मंजूरी फिलहाल मिली है कि हरियाणा में जो औद्योगिक क्षेत्र है उसमें हरियाणा के लोगों को पिचहत्तर फीसदी जो है वो रिजर्वेशन मिले और पिचहत्तर फीसदी हरियाणा के युवाओं को काम उसमें दिया जाए। इस फैसले को आप कैसे देखते हैं? क्योंकि कांग्रेस जो है खासतौर पर पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ये कहते हैं कि 2011 से ही ये प्रावधान किया हुआ था, अब इसमें जो है वो सरकार नया कुछ नहीं है और ना ही प्रदेश में उद्योग नए लगने जा रहे हैं, चूंकि जिस तरीके के हालात हैं तो औद्योगिक क्षेत्र तो आगे बढ़ ही नहीं रहा है।
देखिए, कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस के नेता, चाहे वो हुड्डा साहब को अन्य हो, उनको नया कुछ भी नहीं लगता किसी भी योजना के अंदर। लेकिन मैं एक बात कह सकता हूं कि ये जो भारतीय जनता पार्टी का हमारा जो विजन डॉक्यूमेंट था उसमें भी शामिल था, हमारी सहयोगी पार्टी का भी एक वायदा था। हमारी सरकार ने, मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने इस वायदे को पूरा किया है। और जहां तक उद्योग की बात है, एक बात मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि जिस प्रकार से देश के प्रधानमंत्री जी ने एक नारा दिया वोकल फॉर लोकल, और उसके चलते जिस प्रकार से देश को आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में कदम बढ़ाए गए हैं और हमारे केंद्र सरकार का जो एक आर्थिक मदद है प्रदेश को, वो बड़े उद्योगों के माध्यम से भी, एमएसएमई के माध्यम से भी, नाबार्ड के माध्यम से भी ये, और दूसरा विदेशी पूंजी निवेश जो आकर्षित होने की पूरी संभावनाएं और वो भी हरियाणा प्रदेश में आने की संभावनाएं बड़ी हैं, उसके चलते बड़ी संख्या में उद्योग हरियाणा प्रदेश में आएंगे। एनसीआर क्षेत्र में एक बड़ा हिस्सा हरियाणा होने के कारण से हमें उसका एक नेचुरल लाभ भी उस बात का मिलता है। तो उद्योग भी आएंगे और उद्योगों में हरियाणा के बेरोजगार नौजवान को रोजगार भी मिलेगा।
इस प्रावधान में ये कहा गया है इस फैसले में कि नया जो उद्योग होगा, नई उद्योग इकाई जो लगेगी, उसमें ये आरक्षण की जो प्रोसेस है ये लागू होगा। तो हरियाणा में पिछले पाँच साल में कोई बहुत बड़ा उद्योग जो है वो नहीं आता दिखा, चूंकि मारुति है या जो भी बड़े उद्योग हैं उन्होंने अपना विस्तार हरियाणा के बजाय दूसरी जगह पे किया। तो क्या मानते हैं कि जब पिछले पाँच साल में कोई बड़ा उद्योग नहीं आया, जब सबको स्थितियां जो वो अनुकूल थी, तो अब तो माहौल जो है वो कोरोना की वजह से किस तरीके का है और आगे लंबे समय तक किस तरीके का रहने वाला है, नए उद्योगों में ही ये पॉलिसी जो है वो लागू होने वाली है आपकी?
देखिए, निश्चित रूप से कहीं न कहीं कोई इस प्रकार की सीमाएं तय की जाती हैं। और जहां तक नए उद्योग की बात है, अब जिस प्रकार से पूरे दुनिया और देश के अंदर एक वातावरण बना था कोरोना के कारण से, धीरे धीरे चीज़ें उससे बाहर आ रही हैं। धीरे धीरे हरियाणा के जो उद्योग हैं, अपना जो कामकाज है उनका वो ऊपर के ऊपर लौट रहा है। और जिस प्रकार की जो एक व्यवस्था आत्मनिर्भर भारत पैकेज के तहत और वोकल फॉर लोकल का जो नारा प्रधानमंत्री जी का है, उसके तहत मैं समझता हूं कि बहुत जल्दी नए उद्योग भी हरियाणा प्रदेश के अंदर लगने शुरू होंगे और निश्चित रूप से बेरोजगार नौजवान को उसमें रोजगार मिलेगा।
हरियाणा में बड़ौदा का जो उपचुनाव होना है, हालांकि अभी चुनाव आयोग की तरफ से कोई तारीख का ऐलान नहीं है, लेकिन सियासत हरियाणा में इस मुद्दे पर गरमाई हुई है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो नेता प्रतिपक्ष है, पूर्व मुख्यमंत्री हैं, वो ये कह रहे हैं कि बड़ौदा सीट के लिए जो है वो सत्ता पक्ष जो है वो लोगों को बरगलाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वहाँ के लोग स्वाभिमानी हैं और इस तरीके से सत्ता में हिस्सेदारी का लालच जो दिया जा रहा है उसके बहकावे में आने वाले नहीं है। और वो कह रहे हैं कि कांग्रेस अब एक बार फिर यहाँ से जीत दर्ज करेगी।
देखिए, ये तो हुड्डा साहब को समय जरूर बता देगा कि बेशक हमने कभी बड़ौदा विधानसभा क्षेत्र ना जीता हो, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार, चाहे पूर्व में मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी के नेतृत्व में चली या वर्तमान में हमारी गठबंधन की सरकार है, इसने जिस प्रकार से काम किए हैं और जिस प्रकार से कोरोना संक्रमण के दौर में जनता की सेवा की है और प्रदेश को और देश को इससे बाहर निकालने के जो प्रयास हमारी सरकारों के चलते हुए हैं, निश्चित रूप से बड़ौदा जो उपचुनाव है वो भारतीय जनता पार्टी जीतेगी और हरियाणा प्रदेश में एक नया इतिहास हमारी जो गठबंधन की सरकार है वो बनाएगी।
आपने कहा कि बड़ौदा का चुनाव भारतीय जनता पार्टी जीतेगी, गठबंधन में लड़ेंगे, उम्मीदवार गठबंधन का होगा, बीजेपी का होगा, इस पर स्थिति कब तक स्पष्ट होने की उम्मीद कर सकते हैं?
देखिए, जब चुनाव घोषित होगा, क्योंकि गठबंधन में हमारी सरकार चल रही है और गठबंधन में ही ये चुनाव लड़ा जाएगा, दोनों पार्टियां मिलकर के चुनाव लड़ेंगी और चुनाव घोषित होने के बाद सारी चीजें स्पष्ट इसमें हो जाएंगी।
अंतिम सवाल है सर, प्रदेश अध्यक्ष के फैसले को लेकर लगातार जो है वो सोशल मीडिया पर या अलग अलग प्रचार जो है वो होता रहा, अब क्या स्थिति है सर? पार्टी ने अपनी रणनीति में कोई बदलाव किया है क्या, या क्या क्या मानते हैं आप?
देखिए, इसके बारे में तो ये तो, तो हमारा राष्ट्रीय नेतृत्व ही बताने में सक्षम है। हम तो कार्यकर्ता के नाते पार्टी का काम करने का अधिकार हमारा रहता है और वो हम लोग कर रहे हैं। कब घोषित होगा, किसको घोषित करेंगे, ये हमारा केंद्रीय नेतृत्व तय करेगा।
तो ये हमारे साथ HARYANA BJP के अध्यक्ष SUBHASH BARALA थे, जिन्होंने तमाम मुद्दों पर बातचीत की है और साथ ये कहा है कि जो खासतौर पर बड़ौदा का उपचुनाव है उसमें जो बीजेपी की सरकार ने पिछले पांच साल में या फिर अब जो गठबंधन की सरकार काम कर रही है उसकी बदौलत जो विकास हुआ है, जो डेवलपमेंट हुई है, उसके मुद्दे पर बीजेपी चुनाव लड़ेगी और बीजेपी जेजेपी का गठबंधन जो है वो ये चुनाव जीतेगा। वीडियो जर्नलिस्ट विजेंद्र सिंह के साथ पवन सिंह और जनता टीवी, चंडीगढ़।